मैं Karan Johar ये शपथ लेता हूँ कि स्टार किड्स का भविष्य खतरे में नहीं आने दूंगा।
मैं जो करना चाहता हूं मैं करना चाहता हूं, चाहे मैं अपने फूफे के बेटे को लॉन्च करूं या मेरी चाची के भतीजे को लॉन्च करूं।
nepotism पिछले एक महीने से ये वर्ड ट्रेंड में है। मतलब जिनको इंग्लिश भी नहीं आती है ना, उनको nepotism का मतलब पता है बॉलीवुड की वजह से। फिलहाल Karan Johar को भर भर के गालियां पड़ रही हैं, साथ ही साथ स्टार किड्स को भी। मतलब इंस्टा पे हेट मिल रहा है, लोग अनफॉलो कर रहे हैं। गलत बात है यार, इतने टैलेंटेड लोगों को क्यों अनफॉलो कर रहे हो? मतलब टैलेंट देखना है, मैं दिखाता हूँ, टैलेंट देखो तुम,
अनन्या, आप एक्टिंग के अलावा और किस किस में शौक रखती हैं आप?
हाँ,
क्या आपको पसंद है?
शौक, मैं एक्चुअली मेरे टंग को मेरे नोज तक टच कर सकती हूँ।
How cute,
It's my talent. It's my talent.
very nice.
ये टैलेंट है इनका। मतलब अनन्या पांडे को student of the year 2 movie के लिए फिल्मफेयर अवार्ड भी मिला, देख रहे हो तुम, जबकि और बहुत मूवीज के अच्छे आर्टिस्ट को नॉमिनेट तक नहीं किया गया। यार तुम इमेजिन भी नहीं कर सकते हो कि अनन्या पांडे को यहां तक आने में कितना स्ट्रगल करना पड़ा है। विश्वास नहीं होता, तुम सुनो एक बार।
And I feel like just because my dad's an actor, I'm not going to say no to an opportunity to act, you know. My dad has never been in a Dharma film. He never went on Coffee with Karan. And so, you know, it isn't as easy as people say it is. I think everyone has their own journey and their own struggle.
I think everybody has their own struggle.
Yeah. Yeah.
सबका struggle अलग होता है।
Yeah.
But difference यही है कि जहाँ हमारे सपने पूरे होते हैं वहाँ इनका struggle शुरू होता है।
Yeah.
<laughs> ये मतलब सिद्धार्थ ने बजा डाली। nepotism की बात आए और हम अर्जुन कपूर की बात ना करें, ये तो nepotism के साथ नाइंसाफी हो जाएगी।
मुझे थोड़ी बहुत एक्टिंग तो आती होगी, 14-15 पिक्चरें कर चुका हूँ।
मतलब अर्जुन कपूर एक ऐसा प्राणी है जिसकी 7 मूवीज फ्लॉप होने के बाद भी 8वीं मूवी उसे मिल जाती है। एक मिनट, अरे भाई नहीं देखनी है मुझे ये मूवीज यार। ये इतनी मूवीज फ्लॉप होने के बाद भी क्यों मिल रही है? रुको मैं एक्सप्लेन करवाता हूँ। तन्मय भट्ट एक्सप्लेन करियो।
Arjun, you are the grandson of producer Surinder Kapoor, son of producer Boney Kapoor and entrepreneur Mona Shourie Kapoor, cousin of actor Sonam Kapoor, nephew of TV tycoon Sandeep Marwah, nephew of actor Anil Kapoor. Tell me, was it tough to get into Bollywood for you, huh? Was it tough?
देख रहे हो यहां तक आने में कितना स्ट्रगल लगा है उसे, मतलब बिना किसी जान पहचान के यहाँ पे आ गया यार। स्ट्रगल है भाई, स्ट्रगल है यार। पता है nepotism से दिक्कत नहीं है, दिक्कत तब होती है जब किसी अनडिजर्विंग एक्टर को बार बार मूवीज मिल जाए, वो भी किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस की, जो कि अर्जुन कपूर के केस में हो रहा है।
हमारे लिए सबसे जरूरी चीज़ हम ऑडियंस के लिए पिक्चरें बनाते हैं। At the end of the day ऑडियंस डिसाइड करती है वो हमें बार बार देखना चाहती है या नहीं देखना चाहती। तो कोई भी यहाँ पे किसी के वजह से आ जरूर सकता है लेकिन टिक नहीं सकता। वो टिकता अपने बलबूते पे, अपने काम के नतीजे से है और उस वजह से।
ये देखो, मतलब इन लोगों को एक लाइन रटवा रखी है कि nepotism सुनते ही तुमने ये बोलना है कि nepotism से बॉलीवुड में तो एंटर कर सकते हैं पर टिकना तो खुद ही पड़ता है। अरे भाई तू टिक रहा है या तेरे को टिकाया जा रहा है, फर्क है।
रामायण के अनुसार हनुमान किसके लिए संजीवनी बूटी लेकर आए थे?
आपको? <laughs>
ऑप्शन रखूं? A Sugriva, B Lakshman, C Sita या डी राम।
मुझे भी यही लग रहा है। सीता, सीता।
ठीक है ठीक है, मान लिया हर बंदे को हर चीज नहीं पता होती, लेकिन इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे ये है कि सोनाक्षी सिन्हा के फादर का नाम शत्रुघ्न सिन्हा है और उसके भाइयों का नाम लव और कुश और उनके घर का नाम रामायण है। तो बच्चन सर वाज एक्सपेक्टिंग कि एटलीस्ट सोनाक्षी सिन्हा को इसका आंसर तो जरूर पता होगा। वो भी मन में सोच रहे होंगे यार इससे आसान क्या पूछें। हाँ, पिछले एक महीने से जैसे ही nepotism वर्ड ट्रेंड में आया तो सोनाक्षी सिन्हा ने भांप लिया था कि भैया अब भर भर के गालियां पड़ने वाली, तो उसने अपना ट्विटर अकाउंट ही डीएक्टिवेट कर दिया। वैसे ये टाइम ऐसा चल रहा है कि अगर आप स्टार किड हो तो आपको हेट मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप एक्टिंग नहीं भी कर रहे हो। तैमूर को ही ले लो, वो बेचारे को हेट मिल रहा है, नहीं तू वहां पे पैदा ही कैसे हो गया। अरे उसको थोड़ा बड़ा हो जाने दो, कोई एक आध मूवी मिल जाने दो, तब कर लेना ट्रोल। वैसे गलती उसकी भी नहीं है, लड़का फेमस ही इतना कर रखा है, सुबह शाम DSLR लेके पहुंच जाते हैं उसके घर पे। कुछ स्टार किड्स हैं जिनका IQ उतना ही कम है जितनी उनमें एक्टिंग स्किल्स, और घमंड उतना ही ज्यादा है जितना बॉलीवुड में nepotism. वो है सोनम कपूर। नहीं पहचाना? अरे अनिल कपूर की बेटी। देखो, कुछ स्टार किड्स फेमस होते हैं अपनी एक्टिंग स्किल से, कुछ होते हैं अपने डांस की वजह से, कुछ होते हैं जो सिंगिंग भी कर लेते हैं, लेकिन ये फेमस है अपनी कॉन्ट्रोवर्सीज की वजह से। मतलब हम लोग क्या करते हैं कि कुछ दिमाग में आता है, सोचते हैं और फिर बोल देते हैं, लेकिन ये अनिल कपूर की बेटी इनमें से सिर्फ दो ही चीजें करती है, दिमाग में आता है और बोल देती है। एक बार सोनम कपूर और ऐश्वर्या राय बच्चन एक ही ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर थी और इसने बिना सोचे समझे ऐश्वर्या राय को आंटी बोल दिया, आंटी फ्रॉम अनदर जनरेशन। और जब पूछा कि इतना इंसल्टिंग क्यों बोला तो ये इसका जस्टिफिकेशन था।
Aishwarya Rai has romanced with my father Anil Kapoor in movies. It was fine for me to address her as auntie.
ये देख के ऐश्वर्या राय को इतना गुस्सा आ गया कि वो जाकर बोली, अगर सोनम कपूर इस ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर रही तो मैं चली जाऊंगी। Then they said who Sonam, और कपूर जी की लड़की को निकाल दिया।
ओ मामू मेरे से जरा भिड़ पाने कम, टेढ़े चाले करने वालों को यूं ही चबाते हम।
अच्छा, एक बार इसने इंस्टा पे ये पोस्ट डाल दी ट्रैफिक की कंप्लेन करते हुए। नहीं, एक तरफ हम लोग हैं यार, बस में ट्रेन में भी जाते हैं लेकिन कंप्लेन नहीं करते क्योंकि पता है भाई जाना इसमें ही पड़ेगा। और दूसरी तरफ अपनी लग्जरी कार में जाने के बाद भी इसने ये पोस्ट डाल दी। अब एक बंदे ने चिढ़ के उसको रिप्लाई कर दिया। अब सेलिब्रिटी लोग होते इग्नोर कर देते हैं, लेकिन भाई साहब ये सेलिब्रिटी थोड़ी है, इसने किया रिप्लाई। मतलब कुछ भी ऐसे किस बेसिस पे इल्जाम लगा दिया, अरे थोड़ा तो दिमाग लगाओ। अच्छा, एक ट्वीट फादर्स डे पे भी किया है इसने, ये भी देखो।
Today on Father's Day, I would like to say one more thing. Yes, I'm my father's daughter. And yes, I am here because of him. And yes, I am privileged. That's not an insult. My father has worked very hard to give me all of this. And this is my karma where I am born and to whom I am born. I am proud.
कोई सेंस है इस बात की?
इनका कहना है कि अगर आप कपूर खानदान में पैदा नहीं हुए तो आपने पिछले जन्म में बहुत बुरे कर्म किए हैं। ये सारे ट्वीट्स देख के ना कार्तिक भाई के कुछ शब्द याद आ गए। You can not discuss anything with these star kids because they call it a discussion, but any discussion with these star kids is an argument. और आर्ग्यूमेंट में तो बॉस आप उनसे जीत ही नहीं सकते। हम लोगों की एक बेसिक नीड होती है to make sense in an argument, पर इन जैसे स्टार किड्स को कोई फर्क नहीं पड़ता। सेंस जैसी बेकार सी चीज के लिए अपना आर्ग्यूमेंट थोड़ी हार जाएंगे। So she is the best example of bad product of nepotism. देखो, जहां स्टार किड्स है वहीं एक ऐसी एक्ट्रेस भी है जो nepotism के देवता यानी कि karan johar की बेइज्जती करने में पीछे नहीं रहती, और वो है kangana ranaut. नहीं तो तुम पहले ये वाली वीडियो देखो।
Kangana, as per your experience, who has given you more unnecessary attitude in the industry?
I think you, Karan.
Me?
Yeah.
Intolerant is the word.
Yeah, flag bearer of nepotism, the movie mafia.
<laughs> Kangana भाई साहब स्टार्टिंग से nepotism के पीछे पड़ी हुई है, मतलब जहां मौका मिलता है वहां बेइज्जती कर डालती है।
Miss Rehana, who did my hair. And of course, Anurag Basu. Love you all.
Thank you, Kangana, and congratulations. I'm here.
<laughs> Nice Kangana. यार तुम लोग कंगना की इंस्टाग्राम पे पोस्ट वगैरह भी देखोगे ना, उसमें कोई ना कोई सेंस होता है, मींस वो आवाज उठाती है जिन मुद्दों पे आवाज उठानी चाहिए। देखो बेसिकली ऐसा है, nepotism दो पार्ट्स में बटा हुआ है। nepotism से हमें अच्छे एक्टर्स भी मिले हैं जैसे ऋतिक रोशन, रणबीर कपूर। इन लोगों को ट्रोल नहीं किया जाता क्योंकि इन्हें एक्टिंग भी आती है बॉस। यार देखो, nepotism गलत नहीं है। सोचो तुम एक स्टार हो और तुम्हारा बेटा या बेटी कहे कि मुझे भी स्टार बनना है, मुझे भी मूवीज में काम करना है, तो आप कोशिश नहीं करोगे क्या? अच्छा बॉलीवुड छोड़ो, अगर आप किसी अच्छी फील्ड में काम कर रहे हो तो आप नहीं चाहोगे क्या कि आपके बच्चे भी उसी फील्ड में आए? आप नहीं कोशिश करोगे? करोगे यार।
जैसे डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनना चाहता है। मतलब उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो गलत नहीं है। गुस्सा तब आता है जब पब्लिक किसी एक्टर को नहीं देखना चाहती, फिर भी उसको मल्टी स्टार मूवी में डाल देते हैं और हमको जबरदस्ती देखना पड़ता है। बॉस nepotism तो रहने वाला है बॉलीवुड में, बस हमें ही थोड़ा स्मार्ट होना होगा। वो लोग अगर सुपरस्टार बन सकते हैं तो वो हमारी वजह से। मतलब जो स्टार किड अभी तक लॉन्च भी नहीं हुआ उसके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, और जो इतने टैलेंटेड एक्टर्स हैं उनके इतने कम। जब प्रोड्यूसर्स को दिख रहा है कि जिस मूवी में स्टार किड है तो वो मूवी इतने करोड़ों में कमा रही है, और जिसमें स्टार किड नहीं है उनकी कलेक्शन बॉक्स ऑफिस पे इतनी कम है, तो प्रोड्यूसर्स क्यों लगाएंगे पैसा उन मूवीज पे? अरे आपके सामने है सब। रेस 3 जैसी सेंसलेस मूवी 250 करोड़ कमा रही है और वहीं कोई डिजर्विंग मूवी सिर्फ 10-20 करोड़। सुशांत के सुसाइड के बाद सबने स्टेटस डाला, पर एक साल बाद ट्रस्ट मी सब भूल जाएंगे और फिर स्टार किड्स की मूवी देखने जाएंगे। ऐसा नहीं है कि उनकी मूवी बेकार है, बस हमें थोड़ा स्मार्ट बनना पड़ेगा कि डिजर्विंग एक्टर की मूवी को हम थिएटर में देखने जाएं, चाहे वो स्टार किड है चाहे वो नहीं है। और सुशांत के सुसाइड के बाद आई है ना ये सब फीलिंग। कितने लोगों को पहले भी बैन कर रखा है बॉलीवुड में, तब ये फीलिंग नहीं आई। तब ऐसे था कि वाह सलमान भाई ने विवेक ओबरॉय का करियर खत्म कर दिया, वाह। एक्चुअली ऐसा है ना कि हम सबको अकल तभी आती है जब ऐसा कुछ हो जाता है। इंडस्ट्री में ऐसे बहुत एक्टर्स हैं जिनको हमारे सपोर्ट की जरूरत है। बस बहुत हो गया ज्ञान। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और यार सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो? 70% जनता बिना सब्सक्राइब किए निकल जाती है, उस लाल बटन को दबाओ। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस।